सबसे छोटा स्टेशन यही होगा में को इसे लग रहा है क्यों अगना तो उधर चला जाता है इसलामपूर और इधर के साइड तरह जगा पेड़ा ही पेड़ा यह देखो इधर ही पेड़ा पेड़ा आट वाले को मतलब यह लोग ना इतना जादा गंदा काम करता ना जहां तहां रोग देता है लोग एक आग लगता है एक लगाया जाता है तो इन दोने फर्क क्या है बताऊं इन दोने फर्क है ना कैसे हो आप लोग आई होप आप लोग बढ़ी होगे मस्त होगे सोस्त होगे और हमारे वीडियो देख रहोगे जैसा कि देख सकते हो मेरे पीछे मेरा आरवन फाइब बाइक है जिसको कि मैंने अच्छे से बना दिया था और अभी अपनलोग निकल रहे हैं एक मस्त वाला वीडियो लाने के लिए क्योंकि इससे पहले मैंने कभी आज तक उधर मलब हां गये थे मलब दो तीन वार गये उससे ज्यादा नहीं गये बट अश्टेशन कभी नहीं गये तो आज अपनलोग जा रहा है एकंगर सराय और फिर एकंगर सराय का अश्टेशन के वारे में दि नहीं गया वह स्टेशन में तो एक वार साय गया हूंगा बट बाहर से ही लेकिन अंदर कभी नहीं गया है तो चलो आज आप लोग को स्टेशन दिखाते कैसा स्टेशन कितने प्लेटफॉर्म है पलस कहा टीकेड मिलती है सारा कुछ दिखाएंगे तो वीडियो को इंड तक तो यह सब तो आप लोग पहले भी हर एक वीडियो में देखते होंगे तो आज यह सब आप लोगों नहीं दिखाएंगे डाइरिक रोड का विए दिखाएंगे और फिर डाइरिक डश्टीस में मिलेंगे गाईस यह देखो एक आग लगता है एक लगाया जाता है तो इन दोने फर्क क्या है बता हूं इन दोने फर्क है ना कि जो आग लगती है ना वो पुरे फसल में खुछ जाने के लिए लोग आग लगाते हैं ताकि किसी का पाउं वे समय चूबे ना पलस जब भी इसका जुताई हो ना जब इसका जुताई तो काफ़ी अच्छा सा कर जाती है ना कि हो उसके बाद आग लगा कि इसको मतलब सही कर दिया जाता है ताकि कि किसी का पाउंगे समय चूबे ना पलस अच्छे से जुता सके नहीं तो टायर वार पंचड़ हो जकता है इसकी कारण से और इधर देखो साइध मचली पालन इसका होता है तो अभी हम लो छोटा मड़ा ही मार्केट है पलस सारे लोग कोचिंग वोचिंग अस्कूल है सब जाते है और प्रिये देखो बस चैंपू ऐसा और बस वाली को देखो मलब यह लोग ओवर्टेक करने का ना कारण होता साइड में देख रहा उपर रोड पे ही चड़ागे सारा गाड़िया इस सब लगा देते हैं देखो तारा रोड पे चड़ागे तो यह लोग चले हैं कहां से बाई तो इसी कारण से भी ओवर्टेक करते हैं पलस कुछ गाड़िया तो जानके ओवर्टेक करती है भाई सबाया भी हम लोग एक अंगड़ी आ चुके और फिर पीछे एक में को और सामने के साइड मंदिर जै सिर्राम जै बजरंग वली और जै भॉली नाथ तो अभी अपना भी गाव में हो चुका होगा मातावी और इधर देखो भाई मस्त मस्त भी हुए आज अच्छा नजारा काफी मस्त लग रहा है क्योंकि सुबह का टाइम है ना तो अच् स्थी अर्च याई तो अब अच्छ इ सफक ह में थाल सबस्कें के करी रख जाई से अखिर अपना हड़ अजके बैंगे अगे मारा के शिकर ना पने ने की से 1 जौब के लुक्र देखिए को हना रही न तर पलिणा मतमानी और आर अफ़ोंकि अब्सेया एपना प्जाश व फिर आज साइड ne से असेड़ों और सेडरों के तरफ से अंधर हो पूम सारवलुको बताते जाएंगे और फिर यह देखो इधर एक अंगर सरा ride मार्केट अभ्य विवनम्हें है ना जो वह स्फाहे दिखे रहा ना फाटक के बाद वाला मेन मार्केट है यह तो मुझा एंट्री है ना तो एंट्री में कुछ ऐसा ही आगे का मार्केट ना काफि धासु वाला मार्केट है तो आप दो कुनोग चल रहे हैं और फिर श्टेशन के तरफ पहले लेंगे उसके बाद आपको देखो इदहर से यह entry station का अच्छा मेंको लगा था यह इसे ही बट्र से entry मेंं एंट्री है वहां पर देखो एक अंगर सरा he आंगे लिखा हुआ नोर्माल है तो नगरा है यह hasz झारे श्टेशन के बाहर देखो सारे लोग खाना पीना वाला कैसे बेशते हैं और इधर से एंट्री है ट्वाइलेट है जो भी वाश्रू में सब है और आगे से एंट्री एक अंगर सराई तो खास नहीं लग रहा है में को बट फिर भी अंदर जाके देखते हैं बाहर से तो कुछ भी लगता सभाईये स्टेशन है यह देखो मनलो काफी छोटा सा लग रहा है एक ही पट रही है देखो में को लग रहा था एक ही होगा क्योंकि मैं वहां से जब फाटक था ना फाटक से ही पता चल गया था वह जो फाटक सामने दिख रहा है क्रोसिंग वाली क्रोसिंग से ही पता चल पनसषण वें भतूहा काफ़ी चोटा सा है वह में को दिखाने का उत्ता ंक क्या आप लोग को दिखा है कि आप लोगोगों के दिखा हैुँ तो काफ़ी छोटा श्टेशन अस्टेशन नहीं हुद करिवल इस सांगर सब सबनी लिखा हुआ बट फिर भी सही है यह देखो कुछ लोग बोल रहा होल्ट है कुछ लोग स्टेशन बोल रहा बट स्टेशन होता तो दो लाइन तो होना ही चाहिए थफाय स्टेशन कोई भी स्टेशन होना तो उसमें दो लाइन होना चाहिए बट यह सिंगल लाइन है तो सिंगल लाइन को परलोग होल्ट भोल सकते बड़्त आप लोग comment करके बताना आप लोग इसको होलड बोले या फिर station बोले फिर जक्षन बोले जक्षन तो खायर कोई भी एंगल से जक्षन नहीं लगरा ach Jedi---- उसन में दों लाएन होता है deed इसमें दो-द्धन सिंगल ल लइन जिसको सिंगल लाइन को मुलग बोलसकते है ऑड़ तो अपनेको फोड लग रहा बट आपको क्या लग रहा है कमेड बॉक्स में कमेंड करकर जरूर बता न कई वाइस बहुत प्यारा होगा न तो भाई सबसे बड़ा सबसे मस्त वाला होल्ट यही होगा और स्टेशन होगा ना तो में को नहीं लगता बिहार सबसे छोटा स्टेशन यही होगा में को इसा लग रहा क्योंकि आपको सायद नेक्स्ट के नेक्स्ट वाली वीडियो में ना बेना का स्टेशन दिखाएंगे जो की बहुत ही छोड़ा था लेकिन अभी इतना ज्यादा बिक्सित हो जुका ना कि अप लोग सोच नहीं सकते हो तो साइड नेक्स्ट वीडियो अपना वही रहेगा और फिर यहां पर देखो टिकट काउंटर है सारा कुछ है यह कुछ लोग बैठे हुए है अंदर दिख रहा है साइड अंधीर है इसलिए नहीं दिख रहा होगा बट फिर भी देख लो इधर ही टिकट काउंटर है सारा कुछ है तो भाई अभी तो अपनों लोग यहां से निकलते हैं क्योंकि कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर बताना यह स्टेशन है या फिर हाल्ट है हलाकि मैंने आपको सारा कुछ दिखा दिया टिकेट कॉंटर इतना चोड़ा सा है ना बट फिर वी यार स्टेशन में वह भी है ना कहीं भी वह भी है तो बहुत बड़ी बात है और कहीं तो यह भी नहीं होता है तो जहां पर है वहां पर खुसी वाली बात है जहां पर नहीं है वहां पर बहुत दुखद वाली बात है बट फिर वी में को अच्छा लगा चोटा है बट प्यारा है बहुत ही प्यारा है प्लस सारा ओपन है कहीं भी बैठने का कोई जगा नहीं बैठने यह हाल टी है बट स्टेशन ही बोलो यार क्योंकि जो भी एक अंगर सराइस होंगे ना दोखी मत मानना यार बट स्टेशन काफी प्यारा है में को काफी ज्यादा अच्छा लगा डिसेंट वाला लुक लगा बहुत प्यारा लगा तो अपने लोग सोच रहें यहां पर वीडि लगना अपने ममी पबख्या लगना और ऐसे हमारे वीडियो देखते रहाना तो बाई-बाई-बाई यह देखो बाई एक अंगर सराइस्टेशन वाला बोड पे भी यह लोग क्या-क्या छाप दिया बाई पोस्टर तो एसा गंदा नी करना चाहिए यार कोई भी बोड पे बट ऐसा ना करना चाहिए